चुप हो जा बेटा।
किया जा रहा बहुत दर्द हो रहा है।
बेटे दवाई खाई है ना तूने अभी? मन्नू?
बहुत दर्द हो रहा है, बहुत दर्द हो रहा है।
ये बात है 11 जनवरी 2024 की, जब एक बच्चा स्कूल से घर रोते हुए आता है एंड कहता है, मम्मी मुझे सीनियर्स ने आज स्कूल में बहुत बुरी तरह से मारा, बहुत तकलीफ में था वो। और उसका ये दर्द दिन पे दिन बढ़ता ही जाता है, इतना कि 20 जनवरी उसके ठीक 9 दिन बाद उस बच्चे की अनटाइमली डेथ हो जाती है। This is the case of a 12 year old Delhi boy who was bullied to death. Kintan Saraswat एक 12 साल का लड़का था जो कि अपनी मम्मी, पापा और अपनी बड़ी बहन के साथ Delhi में रहता था। वो Sarvodaya Bal Vidyalaya में सिक्स्थ क्लास में पढ़ता था, जो कि एक गवर्नमेंट स्कूल है शास्त्री नगर Delhi में। किंतन के पापा राहुल सरस्वत एक प्राइवेट कंपनी में काम करते थे as a daily wage worker. Kintan के पेरेंट्स ने अपने बच्चों को हमेशा ही अच्छी परवरिश दी। ज्यादा इनकम ना होने के बावजूद उन्होंने किंतन को एक इंग्लिश मीडियम स्कूल में डाला और अलग से ट्यूशंस भी प्रोवाइड करवाई। Kintan was a very ambitious child. उसका सपना था कि वो बड़ा होकर इंडियन एयर फोर्स ऑफिसर बनेगा, बट सैडली उसका ये सपना सपना ही रह गया। दोपहर के ढाई बज गए थे, बट किंतन अभी तक स्कूल से घर वापस नहीं आया था। Kintan's mom got extremely worried that time और बालकनी में उसका वेट करने चली गई। और जब किंतन की मॉम बालकनी से वापस अंदर आई तो उन्होंने देखा कि किंतन सोफे पर सर नीचे करके बैठा हुआ है। उन्होंने किंतन से पूछा कि क्या हुआ, तू इतना उदास क्यों है? किंतन ने धीरे से उनकी तरफ देखा और जोर जोर से रोने लगा। और जब उसकी माँ ने दोबारा पूछा कि किंतन क्या हुआ, तू रो क्यों रहा है, तो उसने बताया कि मम्मी मेरा पैर बहुत जोर से दर्द कर रहा है। और उस समय उन्हें अंदाजा भी नहीं था कि वो इंजरी किंतन की जान ले लेगी।
कल वो गया है ना तो चार कंधों पे गया, लेकिन अपने पैरों पे नहीं गया वो लड़का मेरा कल भी। और जो मैंने झेला है ना वो मैं नहीं बता सकती, वो मेरा बेटा नहीं, मेरी आत्मा थी, वो मेरी निकल के चली गई।
उस दिन स्कूल लंच ब्रेक में जब वो वॉशरूम से क्लासरूम वापस जा रहा था तो उसकी एक सीनियर से टक्कर हो गई और फिर उस सीनियर ने अपने दोस्तों को बुलाया किंतन को मारने के लिए। उस छोटी सी गलती के लिए उन्होंने किंतन को फोर्सफुली उठाकर जमीन पर पटक दिया और फिर उसे काफी देर तक मारते रहे। आई I mean mean, किस तरह के सीनियर्स हैं वो जो एक बच्चे को मारते हैं और इस तरह मारते हैं कि वो बच्चा सर्वाइव ही नहीं करता। It's beyond humanity. Kintan की फैमिली जल्दी से उसे गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ले गई, जहां पे उन्होंने उसे सिर्फ पेन किलर्स देके कहा कि डॉक्टर छुट्टी पर है, आप लोग तीन दिन बाद आना। किंतन को उन मेडिकेशन से थोड़ी देर के लिए तो आराम आया, पर कुछ दिनों में उसका दर्द इतना ज्यादा बढ़ गया था कि एक 12 साल के बच्चे के लिए वो सहन करना बहुत ही मुश्किल था। 15 जनवरी को वो लोग किंतन को एक प्राइवेट डॉक्टर के पास ले गए रोहिणी में, जहां उन लोगों ने उसे कुछ और मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब कर दी। उसके बाद से उसने खाना खाना भी बहुत कम कर दिया था।
उसकी हालत दिन पर दिन बिगड़ती जा रही थी और 20 जनवरी को तो वो इतना बीमार हो गया कि उसके घर वाले उसे दोबारा उसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ले गए। हॉस्पिटल में डॉक्टर्स ने उसे ट्रीट किया, उस पर ड्रिप्स चढ़ाई, जिससे इनिशियली किंतन को एक बार आराम आया। वो लोग उसके लिए खाना बनाकर उसे देने जा ही रहे थे कि अनफॉर्चुनेटली किंतन की डेथ हो गई। एक 12 साल का लड़का 9 दिन तक उस दर्द से लड़ता रहा, बट अनफॉर्चुनेटली एंड में हार गया। What did the innocent boy and his family do to deserve that?
इतनी गंदे तरीके से मेरा बच्चा मारा है कि वो बेड पे से उठा ही नहीं।
इस हॉरिबल इंसिडेंट के लिए किंतन की फैमिली ने स्कूल और हॉस्पिटल अथॉरिटीज को ब्लेम किया एंड राइटफुली सो। 11 जनवरी को जब वो इंसिडेंट हुआ तो किंतन के पापा 4 बार स्कूल होकर आए थे एंड वो स्कूल वालों के टच में थे, बट स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन ने उनको किसी ना किसी बहाने से वापस भेज दिया। स्कूल में उस जगह सीसीटीवी कैमरास भी नहीं थे और स्कूल प्रिंसिपल या फिर स्टाफ ने कोई भी कोशिश नहीं की उन बच्चों को आइडेंटिफाई करे जिन बच्चों ने किंतन के साथ इतनी बुरी तरह से मारपीट की। उन्होंने तो ये कह के अपने हाथ साफ कर लिए कि ये पूरा इंसिडेंट स्कूल प्रीमाइसेस के बाहर हुआ है। किंतन के पेरेंट्स ने तो उस हॉस्पिटल के स्टाफ को भी अक्यूज किया है कि जरूरत के टाइम उन्होंने किंतन को सही मेडिकल केयर प्रोवाइड नहीं की। और इस मैटर पर हॉस्पिटल सुपरिंटेंडेंट ने कहा कि पेशेंट 11 जनवरी को पहली बार हॉस्पिटल आया था और उस टाइम उसकी कंडीशन बिल्कुल भी सीवियर नहीं थी। उन्होंने उसका एक्सरे लिया और कुछ पेन किलर्स दे दी और उन्होंने उसे ये भी कहा कि कुछ दिनों बाद वापस आना, बट वो सीधा 20 जनवरी को आया जब किंतन की हालत बहुत क्रिटिकल हो गई थी और तब उसे फिजिशियन, पीडियाट्रिशियन और ऑर्थोपेडिक डॉक्टर्स ने देखा, बट उस स्टेज पर वो उसे बचा नहीं पाए। इस स्टेटमेंट में उन्होंने 11 जनवरी को उस हॉस्पिटल में ऑर्थोपेडिक डॉक्टर्स के 3 दिन के लीव पर होने का कोई भी जिक्र नहीं किया। अभी तक इस केस पर कोई और इन्फॉर्मेशन नहीं आई है और उन सीनियर्स की भी कोई इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं की गई है। Sadly Kintan family is still fighting for justice.
मेरे बच्चे की डेथ को पिछले दस दिनों दस दिन हो चुके हैं। मैं दस दिनों से लगातार सिर्फ न्याय की मांग कर रहा हूँ।
हमारा बच्चा खूब होशियार था पढ़ने में और उसके सपने भी बहुत ऊंचे ऊंचे थे कि मैं पायलट बनूंगा या मैं आर्मी में जाऊंगा या ये करूंगा। उसके तो सपने सारे अधूरे रह गए।
Guys, this is yet another horrific case of bullying in school. College campus पर बुलिंग और रैगिंग की तो सब बात करते हैं एंड गवर्नमेंट एंड कॉलेज ने बहुत सारे रूल्स भी बना रखे हैं उसके against. I think it's about time कि हम स्कूल बुलिंग को भी सीरियसली लेना शुरू कर दें। Trust me guys, it really helps.
तो आई अर्ज you guys कि अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है या आपके दोस्तों के साथ ऐसा कुछ हो रहा है तो please please talk to your parents, your friends and your school authorities. Don't be scared. And at the end मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप इस केस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि इस पर और अवेयरनेस बढ़े। और अगर आप इस केस को पोस्ट करते हैं और हैशटैग्स डालते हैं तो शायद किंतन की फैमिली को जल्दी जस्टिस मिल जाए। एंड मेरे लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो पे एक लाइक छोड़ देना। मैं आपसे मिलता हूं अगली वीडियो में एक नए केस के साथ। तब तक के लिए एडियोस।